हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं अमित और आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे tally Prime का चैप्टर नंबर फाइव journal entry के पार्ट टू को, और साथ ही यह भी जानेंगे कि tally Prime के कोर्स में हम एडमिशन कैसे ले सकते हैं और साथ ही उसका फ्री में सर्टिफिकेट कैसे मिलेगा। सो इन सभी बातों को हम इस वीडियो के अंदर डिस्कस करने वाले हैं, तो इस वीडियो को आप लास्ट तक जरूर देखिएगा। तो चलिए इस वीडियो को हम स्टार्ट करते हैं। सो स्टूडेंट्स, अगर आपने हमारा journal entry का पार्ट वन वाला वीडियो देखा है तो उस वीडियो के अंदर मैंने आपको एक टास्क दिया था और उस टास्क में यह क्वेश्चन था, आपको क्या करना था, इस क्वेश्चन को journal entry करना था इस क्वेश्चन का, और बना करके उसका एक फ़ोटो लेकर के हमें व्हाट्सएप पे सेंड करना था। तो जल्दी से जल्दी आप इसको सेंड कर दीजिए अगर आपने नहीं किया है तो, और जिसने कर लिया है उसके लिए बहुत ही अच्छी बात है। और अगर जिसने अभी भी नहीं किया है, बिल्कुल नहीं किया है, तो मैं आज की इस वीडियो के अंदर इसी क्वेश्चन को करके दिखाने वाला हूँ। तो आप क्या करिएगा, जो भी आपने करके रखा है अपने कॉपी में journal entry, उससे आप इसे मैच करके देख लीजिएगा कि आपने जो journal entry करी है वह सही करी है या फिर गलत करी है, ठीक है। और अगर कुछ प्रॉब्लम आए तो आप हमें सीधा व्हाट्सअप कर सकते हैं या तो हमें इस नंबर पे कॉल कर सकते हैं, ठीक है। और कॉल की जो टाइमिंग है वो मॉर्निंग टेन ओ क्लॉक से लेकर के इवनिंग के फोर ओ क्लॉक तक की ही है, ठीक है। तो आप याद रखिएगा दस बजे से लेकर चार बजे तक के बीच में ही आपको हमें कॉल करके पूछना है जो भी अगर आपके डाउट होंगे। बाकी आप अपने डाउट्स को कमेंट सेक्शन में भी पूछ सकते हैं, ओके। तो चलिए अब हम इस क्वेश्चन को करना स्टार्ट करते हैं। तो इस क्वेश्चन को स्टार्ट करने से पहले जो गोल्डन रूल्स पे आप ध्यान दे दीजिए कि देखिए डेबिट में हम क्या लिखेंगे। डेबिट में हम लिखेंगे जो भी आप रिसीव करते हैं, जो भी आपके पास से आता है सामान, उसको आप डेबिट साइड में लिखेंगे, और क्रेडिट साइड में किसे लिखेंगे, जो भी आपके पास से जाता है। जैसे कि देखिए यहाँ लिखा है ना, debit the receiver, credit the giver, debit what comes in, credit what goes out, ठीक है। यहाँ पे देखिए पर्सनल और रियल अकाउंट के अंदर डेबिट में हम सब कुछ रिसीव करते हैं और क्रेडिट साइड में सब कुछ हम दे देते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे सिर्फ एक नॉमिनल अकाउंट है जिसके अंदर जो डेबिट के अंदर हम क्या करते हैं, एक्सपेंस और लॉसेस की बात करते हैं। जितना भी हमें अ, हमारा खर्चा हुआ, जितना भी हमारा लॉस हुआ, वो सब हम डेबिट में लिखते हैं, और जितनी भी हमें इनकम हुई वो सब क्रेडिट में करते हैं, ठीक है। बाकी आप इस नॉमिनल अकाउंट की चिंता मत करिए कि आप इसे कैसे पहचानेंगे और कैसे करेंगे, क्योंकि जो ये क्वेश्चन मैंने आपको दिया है इस क्वेश्चन के अंदर इसका भी दो क्वेश्चन है, तो जब मैं इसको करूँगा ना तो ऑटोमेटिकली आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो बस अभी आप दिमाग में इतना याद रखिए, debit the receiver, credit the giver, मतलब डेबिट में सब कुछ आपके पास आएगा और क्रेडिट में आप सब कुछ दे देंगे, ठीक है। जो भी चीज़ जाएगी वो सब आपके क्रेडिट में जाएगी, बस इतना ही आपको याद रखना है, ओके। तो चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं अपनी journal entries को। तो पहला जो क्वेश्चन था हमारे पास वो क्या था, purchase goods from Ram on credit.
ठीक है, ये क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन में क्या कह रहा है? ये क्वेश्चन कह रहा है कि आपने क्या किया है, राम से सामान खरीदा है उधार में। ठीक है, तो सबसे पहले आप ये देखिए कि आपके पास क्या आया। देखिए, आपने सामान खरीदा है राम से उधार में, तो आपके पास सामान आया। ठीक है, तो हमारे को यहाँ पे देखिए सामान का जो नाम है वह नहीं पता है, क्योंकि देखिए यहाँ पे क्या लिखा है, परचेज गुड्स लिखा है, क्योंकि गुड्स का मतलब क्या होता है, सामान होता है। ठीक है, लेकिन हमें तो सामान का नाम पता नहीं है, तो हम डेबिट में क्या लिखेंगे, आया तो हमारे पास सामान है। तो देखिए जब भी आपको सामान का नाम ना पता हो तो उस केस में आप परचेज का यूज़ करेंगे। तो देखिए मैंने यहाँ पे किया है परचेज अकाउंट डेबिट। ठीक है, और यहाँ पे मैंने राम को क्रेडिट किया है। राम को क्रेडिट क्यों किया जरा उसको समझिए, क्योंकि देखिए आपके पास से सिर्फ सामान आया ही आया है, आपके पास से कुछ गया नहीं है, क्योंकि आपने तो राम से उधार में सामान खरीदा था। देखिए लिखा है ना, purchase goods from Ram on credit. Credit का मतलब क्या होता है, उधार। आपने अगर बेसिक अकाउंटिंग टर्म्स का चैप्टर पढ़ा है तो उसमें मैंने आपको बताया था क्रेडिट परचेज क्या होता है, कैश परचेज क्या होता है। क्रेडिट परचेज हम उसे कहते हैं जो हम उधार में करते हैं, और कैश परचेज वो होता है जो हम सामान लेते वक्त ही पैसे दे देते हैं। ठीक है, तो याद रखिएगा इस चीज़ को। तो यहाँ पे मैंने राम को इसलिए क्रेडिट कर दिया क्योंकि राम के पास से सामान जा रहा था, हमारे पास से कुछ नहीं जा रहा है। तो आपको सबसे पहले यही देखना है कि आपके पास क्या आ रहा है और आपके पास से क्या जा रहा है। ठीक है, जब आपके पास से कुछ नहीं जा रहा है तो आप ये देखिए कि जिसके साथ आप ट्रांजेक्शन कर रहे हैं उसके पास से क्या कुछ जा रहा है कि नहीं जा रहा है। अगर उसके पास से कुछ जा रहा है तो आप उसका नाम वहाँ पे लिख देंगे, जैसा कि मैंने यहाँ पे किया हुआ है। ठीक है, तो आपके पास सामान आया परचेज अकाउंट डेबिट, और राम के पास सामान गया तो राम अकाउंट क्रेडिट। ठीक है, सो उम्मीद करता हूँ ये बात आपको अच्छे से क्लियर हो गई होगी। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट में क्या लिखा है, परचेज गुड्स फ्रॉम राम। यहाँ पे भी हम राम से सामान खरीद रहे हैं, लेकिन इन कैश लिखा है ना, purchase goods from Ram in cash, मतलब अब हम कैश में सामान खरीद रहे हैं, अब हम उधार में सामान नहीं खरीद रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पे क्या एंट्री बनेगी जरा बताइए, कमेंट करिए जरा इस एंट्री को। बाकी मैं भी आपको यहाँ पे बता देता हूँ इसकी एंट्री क्या होगी। सिंपल जो देखिए, आपके पास यहाँ सामान आया तो सिंपली सामान का नाम नहीं पता तो आप डेबिट में लिख देंगे परचेज अकाउंट डेबिट। ठीक है, और आपके पास से क्या गया अब, आपके पास से अब कैश गया। ठीक है, मतलब पैसा गया, क्योंकि आपने अब राम से सामान जो खरीदा वो उधार में नहीं बल्कि कैश में खरीदा है, पैसा दे करके खरीदा है। तो देखो सामान आया purchase account debit to cash account credit, क्योंकि आपके पास से कैश जा रहा था इस वजह से आपने कैश को क्रेडिट कर दिया। ठीक है, सो उम्मीद करता हूँ ये भी अब आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट एंट्री देखते हैं। नेक्स्ट एंट्री क्या है, cash paid to Ram. Simple है, अब हम क्या कर रहे हैं, राम को पैसा पे कर रहे हैं, राम को पैसा देने का काम कर रहे हैं। ठीक है, तो अब आप बताइए आपके पास कुछ आया?
नहीं आया, आपके पास अभी कुछ भी नहीं आया इस एंट्री में। आया किसके पास? राम के पास। तो अब हम इस केस में क्या करेंगे, हम राम को डेबिट कर देंगे। और आप देखिए आपके पास से क्या गया, आपके पास से कैश गया, क्योंकि आप कैश दे रहे हो। तो देखिए यहाँ पे एंट्री बन गई राम अकाउंट डेबिट, क्योंकि राम के पास पैसा आया तो राम डेबिट साइड हो गया, और आपके पास से पैसा गया तो इस वजह से आपका जो कैश था वो क्रेडिट में आ गया। ठीक है, सो उम्मीद करता हूँ ये भी आपको समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट एंट्री देखिए, यहाँ पे सिंपली यहाँ पे क्या लिखा है, चेक पेड टू राम। अभी हम कैश दे रहे थे पिछली एंट्री में, अब हम यहाँ पे चेक देंगे तो क्या एंट्री बनेगी, राम को तो मिल ही रहे हैं पैसे, चाहे चेक से ले चाहे कैश से ले। तो जो राम है वो राम अकाउंट क्या होगा आपका, डेबिट हो जाएगा और बैंक अकाउंट क्रेडिट हो जाएगा, क्योंकि जहाँ चेक की बात आती है तो हम चेक अकाउंट नहीं लिखते, हम क्या लिखते हैं, बैंक अकाउंट, क्योंकि जो चेक है वो बैंक में ही लगता है और बैंक से ही पैसे ट्रांसफ़र होते हैं। तो इस वजह से हम यहाँ पे बैंक अकाउंट क्रेडिट कर रहे हैं। ठीक है, और क्रेडिट क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमारे बैंक से पैसा जा रहा है, क्योंकि हम यहाँ पे चेक दे रहे हैं राम को। ठीक है, चलिए नेक्स्ट एंट्री देखिए। अब यहाँ पे क्या लिखा है, sold good to Shyam on credit. सामान बेचा है हमने श्याम को उधार में। फिर से समझिए क्या है एंट्री, हमने सामान बेचा, सोल्ड मतलब बेचना, गुड्स मतलब सामान। ठीक है, हमने सामान बेचा श्याम को उधार में। तो देखिए अब आप बताइए आपके पास क्या आया, कुछ आया आपके पास? नहीं, आपने तो उधार में सामान बेच दिया, तो आपके पास तो कुछ नहीं आया, बल्कि किसके पास आया, श्याम के पास आया। तो इस केस में श्याम जो है आपका डेबिट हो जाएगा। अब आप बताइए आपके पास से क्या गया, आपके पास से सामान गया, लेकिन सामान का नाम यहाँ पे आपको नहीं पता है, क्योंकि यहाँ पे गुड्स लिखा हुआ है, तो गुड्स अकाउंट तो होता नहीं है। तो अब आप यहाँ पे क्या करेंगे, सेल्स अकाउंट लिखेंगे। सोल्ड मतलब वही होता है सेल्स मतलब बेचना। तो यहाँ पे डेबिट में आएगा Shyam account debit to sales account credit, क्योंकि सेल गई आपके पास से और श्याम ने उसे रिसीव कर लिया, तो इस वजह से Shyam account debit to sales account credit. Okay, so उम्मीद करता हूँ समझ में आ गया होगा। चलिए नेक्स्ट एंट्री देखिए। यहाँ पे नेक्स्ट एंट्री क्या लिखा है, sold goods to Shyam in cash. अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, सामान बेच रहे हैं श्याम को, लेकिन कैश में बेच रहे हैं। ठीक है, मतलब पैसा ले रहे हैं और फिर सामान दे रहे हैं। तो अब इस केस में हमारे पास क्या आया, इस केस में हमारे पास पैसा आया, मतलब कैश आया, और हमारी जो सेल्स थी वो चली गई, मतलब सामान था वो चला गया। ठीक है, तो यहाँ पे हम देखिए लिखेंगे कैश अकाउंट डेबिट। ठीक है, क्योंकि पैसा आ रहा है तो हमने कैश को डेबिट में कर दिया, और हमारे पास से सामान जा रहा है, सामान के नाम तो पता नहीं है, इस वजह से हम यहाँ पे सेल्स अकाउंट क्रेडिट कर देंगे, टू सेल्स अकाउंट क्रेडिट। ठीक है।
समझ में आ गया ये भी। चलिए नेक्स्ट एंट्री देखिए, यहाँ पे क्या है, cash received from Shyam eight thousand. अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, श्याम से पैसे रिसीव कर रहे हैं, ले रहे हैं, ठीक है। तो डेबिट में क्या आएगा बताइए, कैश अकाउंट डेबिट, क्योंकि हम कैश हमें मिल रहा है तो कैश अकाउंट डेबिट। अब आप ये बताइए क्रेडिट में क्या आएगा, क्रेडिट में वो आता है ना जो हमारे पास से जाता है, लेकिन हमारे पास से तो कुछ जा ही नहीं रहा है, जा किसके पास से रहा है, श्याम के पास से, ठीक है। तो आपको यही देखना है कि जब आपके पास से कुछ नहीं जा रहा है तो जिससे आप ट्रांजैक्शन कर रहे हो उसके पास से क्या कुछ जा रहा है, हाँ उसके पास से जा रहा है, तो आप उसका नाम वहाँ पे लिख देंगे। जैसा कि यहाँ देखिए लिखा है ना, कैश अकाउंट डेबिट, हमने कैश रिसीव किया to Shyam account credit, Shyam के पास से जा रहा है तो मतलब हमने कैश रिसीव किया श्याम से। इस तरीके से ये आपकी एंट्री बन जाएगी। ओके, उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा, और अगर नहीं आ रहा है, कुछ प्रॉब्लम आ रही है तो आप कमेंट करिए या फिर हमें इस व्हाट्सअप नंबर पे मैसेज कर सकते हैं, कॉल भी कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट एंट्री देखिए, यहाँ पे क्या लिखा है, चेक रिसीव फ्रॉम श्याम। अब हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, चेक रिसीव करने का काम कर रहे हैं। तो क्या चेक अकाउंट होता है? नहीं होता है। तो यहाँ पे हम क्या लिखेंगे, बैंक अकाउंट डेबिट, क्योंकि जो पैसा रिसीव होगा वो कहाँ पे होगा, बैंक में होगा। तो simply bank account debit to Shyam account credit. अब यहाँ पे भी हम कुछ नहीं दे रहे हैं, दे कौन रहा है, श्याम। तो सिंपली हमने श्याम को यहाँ पे क्रेडिट कर दिया है, ठीक है। उम्मीद करता हूँ समझ में आ रहा होगा। चलिए नेक्स्ट एंट्री देखिए, सैलरी पेड इन कैश। अब यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, सैलरी देने का काम कर रहे हैं। और सैलरी हमारे लिए क्या है, देखिए समझिएगा यहाँ पे ध्यान से। अगर आप सैलरी दे रहे हैं, अगर आप कंपनी के मालिक हैं और आप अपने वर्कर्स को सैलरी दे रहे हैं, तो जो सैलरी होगी वह आपके लिए क्या होगी, एक्सपेंस होगी, खर्चा होगी। और जो सैलरी अकाउंट होगा वह किसके अंडर चला जाएगा, आपका नॉमिनल अकाउंट के अंदर। तो इस वजह से हम सैलरी को करेंगे क्या, डेबिट, ठीक है। यहाँ पे भी आपको देखना है कि आपके पास क्या आ रहा है। तो देखिए आपके पास यहाँ पे तो आ कुछ भी नहीं रहा है, ठीक है, क्योंकि आप पे कर रहे हो, सैलरी पे कर रहे हो, ठीक है, और किसको पे कर रहे हो ये भी यहाँ पे नहीं लिखा हुआ है, ठीक है। तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, सैलरी अकाउंट को डेबिट करेंगे, क्योंकि नॉमिनल अकाउंट के रूल जो है आपके गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग, उसके तहत में क्या लिखा हुआ है, जो भी आपके नॉमिनल अकाउंट में आते हैं, ठीक है, जितने भी खर्चे होते हैं वो सब आप क्या कर दोगे, डेबिट। तो यहाँ पे हम क्या कर रहे हैं, सैलरी अकाउंट डेबिट कर देंगे। और यहाँ पे देखिए आपके पास से क्या गया, कैश जा रहा है, तो सिंपली कैश को आप यहाँ पे क्रेडिट कर देंगे। बस इतना सही था ये, ठीक है। फिर से एक बार समझ लीजिए, सैलरी आपके लिए खर्चा है और ये जो खर्चा है ये नॉमिनल अकाउंट के तहत में आता है, और आपको मालूम ही है अभी जो जो गोल्डन रूल्स ऑफ अकाउंटिंग के जो रूल्स हैं उसके अंदर आपने देखा ही अभी लिखा हुआ था डेबिट साइड में all expense and losses debit side में, और जितनी भी इनकम वगैरह है वो क्रेडिट साइड में। तो यहाँ पे सैलरी हमारे लिए एक्सपेंस थी, इस वजह से हमने यहाँ डेबिट कर दिया, और कैश को क्रेडिट इसलिए किया क्योंकि हमारे पास से कैश जा रहा था। दैट्स इट, ठीक है, समझ में आ गया होगा। अब चलिए नेक्स्ट एंट्री देखिए, लास्ट एंट्री है रेंट रिसीव थ्रू चेक। अब देखिए यहाँ पे आपके पास से क्या आया, क्या आया आपके पास, आपके पास रेंट रिसीव हो रहा है चेक के थ्रू। तो यहाँ पे जो पैसा है चेक का वो किसके थ्रू आपको रिसीव हो रहा है, बैंक के थ्रू, क्योंकि आपने रेंट रिसीव किया है चेक के थ्रू, ठीक है। तो यहाँ पे आप क्या करेंगे, बैंक अकाउंट को डेबिट कर देंगे और रेंट अकाउंट को क्रेडिट कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे रेंट अकाउंट क्रेडिट में क्यों आया जरा उसको समझिए। यहाँ पे ये जो रेंट अकाउंट है ना आपका, ये नॉमिनल अकाउंट है, ठीक है। और आपने देखा ही होगा नॉमिनल अकाउंट के अंदर जितने भी इनकम एंड गेन्स हैं, जितनी भी आपकी इनकम है वो सब क्रेडिट साइड में ही आती है। तो इस वजह से हमने यहाँ पे रेंट अकाउंट को क्रेडिट साइड में लिखा और बैंक अकाउंट को हमने डेबिट साइड इसलिए लिखा क्योंकि जो भी चीज़ हमें रिसीव होएगी उसे हम डेबिट में ही लिखेंगे, ठीक है। सो उम्मीद करता हूँ ये दोनों एंट्री आपको समझ में आ गई होगी जो नॉमिनल अकाउंट वाली एंट्री थी। अगर आपको कोई भी इनमें से जो मैंने एंट्री समझाई, अगर कोई एंट्री समझ में ना आई है तो आप हमें कमेंट में पूछ सकते हैं, ओके। और स्टूडेंट्स, जिस नोट्स से मैं आपको पढ़ा रहा हूँ ये नोट्स आप डाउनलोड कर सकते हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आपको ये हमारी वीडियो पसंद आई है तो हमारी इस वीडियो को अपने फ्रेंड्स में अभी के अभी शेयर कर दीजिए और नीचे दिया गया लाइक बटन उसे क्लिक कर दीजिए। आपके लाइक करने से हमें मोटिवेशन मिलता है ताकि हम आपके लिए और भी अच्छी अच्छी वीडियोस को बना पाएँ। और आप हमारे इस चैनल पे नए हैं तो हमारे इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा। और जो ये आप tally का वीडियो देख रहे हैं इसका एक फुल कोर्स है, और अगर आप ये फुल कोर्स करना चाहते हैं तो इसका जो एडमिशन का लिंक है वह डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, और इस कोर्स को करने के बाद आपको फ्री में एक सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड किया जाएगा। सो, अभी डिस्क्रिप्शन चेक करें एडमिशन लेने के लिए। सो, आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। So thanks for watching our video, have a great day.